मानव जीवन एक बहुमूल लेने दिये है ये जीवन हमें उपरवाले ने दिया है किन्तु इसकी रक्षा का कार्य डॉक्टर्स को मिला है जो इसे बहुत भी निभा रहे हैं आज हम आपको ऐसी ही एक ग्रैंड परस्नालिटी से रूबरू करवाएंगे जिन्होंने लाखों लोगों की स्किन से जुड़ी समस्याओं को हल किया है भारत के प्रगतिशील स्टेट गुजरात में डॉक्टर जगदीश सखिया स्किन केर के टॉप डॉक्टर्स में गिले जाते हैं और इनका वर्चस्व, इनका दबबा मुंबई और डेली में भी है दो दशकों से कॉस्मेटिक डर्मेटोलोजी और लेजर मेडिसिन प्रैक्टिस कर रहे डॉक्टर जगदीश का जन्म सौराष्टर गुजरात के एक किसान परिवार में हुआ अब मेडिकल कॉलेज में एड्मिशन लेना कोई खाला जी का घर तो है नहीं लेकिन कड़ी लगन और मेहनत से इन्होंने ये भी कर दिखाया और फिर जब मेडिकल प्रोफेशन में कदम रखा तो एहसास हुआ कि डर्मेटोलोजी में अच्छे डॉक्टर्स बहुत कम है और इसलिए कॉस्मेटिक डर्मेटोलोजिस बनने का फैसला किया इनके लिए ये सब आसान नहीं था ये एक कंसरवेटिव फैमिली से आये थी आप विश्वास नहीं करेंगे कि बीस साल की आयू तक इन्होंने ट्रेन में पाउं तक नहीं रखा था शुरू में इन्हें कई प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ा पर हिम्मत नहीं आरी और कर्मवीर की तरह आगे बढ़ते रहे और अंत में सफलता ने इनके कदम चुमे जो ये करना चाहते थे वो आखिर इन्होंने कर दिखाया कई साल स्ट्रगल के बाद ये भारतिय जनता को स्किन केर की इंपॉर्टेंस समझाने में कामयाब हुए लेकिन ये मुकाम इन्होंने ऐसे ही हासिल नहीं किया 300 स्क्वेर फ्रीट में अपना पहला क्लिनिक जब इन्होंने खोला तो सुभे 9 बजे से रात को 12 बजे तक चीतोड काम किया करते थे अकेले ही अपने क्लिनिक के सारे कार्यों को सभालने वाले डॉक्टर जग्दीश सक्या कई सालों तक पेशेंट्स को free of cost ट्रीट्मेंट्स देते रहे और तो और इन्होंने 60 डर्मेटोलोजिस्ट्स को free of cost ट्रेनिंग दी ताकि वो सब भी स्किन की बिमारियों से जूज रहे पीडितों को बेतर सेवाई दे सके क्या बात है सखिया सार्थ गुजरात में सफलता पाने के बाद इन्होंने 40 देशों में conferences अटेंट करके तुनिया भर की latest technologies और treatment को सीधा ताकि भगवान की बनाई नूर्थियों को तराशने का काम बखू भी सभाल सके आज इनके पास पूरे देश में लगभग 120 high-tech laser machines हैं जो modern treatment द्वारा patients की मदद करती है Botox therapy, Microdermal and Chemical Filling, CO2 laser and facial resurfacing, filler, mesotherapy, sclerotherapy, hair removal, derma roller और ऐसे कई treatments इनके centers में उबलब्द कराए जाते हैं अब अगले चरण में ये 2-tier cities में 110 clinics और start करने वाले हैं इनका मानना है business start करना ultra marathon है इसमें हमें गुनवत्ता से समझोता नहीं करना चाहिए इसमें सिर्फ passion ही नहीं बल्कि वास्तविक्ता पर भी नज़र रखनी चाहिए और पूरा जीवन कुछ नया सीखने के लिए हमेशा तायार रखना चाहिए वा, क्या जजबा है और यही सभलता की कुझी है इन्होंने zero से start किया और एक hero की तरह बुलंदी को चुछ हुआ हमें नाज है ऐसे mark दर्शक, कर्तव विपरायन और honest doctor जिनका नाम है dr. जगदीश याने जगत के ईश इनका नाम ही इन्हें पूर्ण करता है आईए देखें Dr. Jagdish की कहानी उनी की जबानी It is easy to stand with the crowd It takes courage to stand alone People who decide not to follow the herd often find themselves leading the way I observed a gap in dermatology and decided to fill it But when has it been an easy job to do? Saurashtra के एक ग्रामवासी परिवार में जन्म लेकर 20 वर्ष की आयू तक ट्रेन के सफर से अंजान रहा है Medical की पढ़ाई पूरी करपाने के पीछे माता-पिता का योगदान सबसे एहम रहा है Dermatology को एक विशेशक्यता के रूप में चुनने का निर्णे मैं सबसे कठिन मानता हूँ सन 1908 गुजरात के एक शहर सूरत में जब मैंने अपने पहले क्लिनिक की नीव रखी उस दिन मैं नहीं जानता था कि पांच साल तक कठिनाईयों का सामना अकेले ही करूँ था मैं अकेला डॉक्टर था वहाँ जो अटेंडन्ट भी था और अकाउंटन्ट भी सुबह 9 बजे से रात 12 बजे तक निरंतर काम करने के एक आदत सी बन गई थी सिर्फ इतना ही नहीं इस दौरान सूरत के लोगों का निशुल्ख इलाज भी किया इसलिए कि स्किन से जुड़ी बीमारियों और उनके आधुनिक इलाज के प्रती उन्हें जाग रुक कर सको संग 2001 में जब बहतर ट्रीटमेंट्स के लिए लेजर मशीन्स को मैंने सबसे परिचित कराना चाहा तो बहुत क्रिटिसिजम का सामना करना पर दूए मेरे सहयोगी डॉक्टर्स और मुझसे जुड़े तमाम लोगों ने तब पहली बार मेरे काम की सराना की जब सूरत के लोगों ने खुले दिन से मेरे नए क्लिनिक और उन्नत सिवाओं का अभिनम्न लिए आज मैं काम्याब हूँ लेकिन जिन्दगी की असली उड़ान अभी बाकी है तुमारे इरादों का इम्तिहान अभी बाकी है अभी तो नापी है कुछ मुठीवर जमी आगे तो सारा आस्मान भी बाकी है